चलिए जानते हैं आज शाम की हिमाचल प्रदेश के सभी जिलों की सिलेक्टेड काम की बड़ी खबरों को। पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। सीएम सुक्खू बोले, मुख्यमंत्री सुखाश्रय योजना से प्रदेश के लगभग 6000 अनाथ बच्चे होंगे लाभान्वित। जे मुख्यमंत्री ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि हिमाचल प्रदेश के लगभग 6000 अनाथ बच्चों को मुख्यमंत्री सुखाश्रय योजना के अंतर्गत लाभान्वित किया जाएगा। यह बात उन्होंने शनिवार देर शाम मंडी परिधि गृह में आयोजित एक कार्यक्रम में कही। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार ने इन बच्चों को चिल्ड्रन ऑफ स्टेट के रूप में अपनाने का निर्णय लिया है। वहीं योजना के अंतर्गत उनकी उच्च शिक्षा, जेब खर्च, स्वरोजगार तथा घर निर्माण के लिए तीन बिस्वा भूमि सहित तीन लाख रुपए की सहायता राशि का प्रावधान किया गया है। मनाली के धुंधी में हिमस्खलन, एनएच थ्री पर वाहनों की आवाजाही ठप, मार्ग बहाली का काम जारी। जे मनाली ले राष्ट्रीय राजमार्ग तीन पर स्नो गैलरी धुंधी के पास हिमस्खलन हुआ। हिमस्खलन के चलते मार्ग वाहनों की आवाजाही के लिए बंद हो गया है। वहीं मार्ग बहाली का कार्य प्रगति पर है। बता दें कि पिछले एक दिन पहले भी इसी जगह हिमस्खलन हुआ था। जानकारी के अनुसार मनाली ले राष्ट्रीय राजमार्ग तीन दारचा तक स्थानीय फोर बाई फोर वाहनों और टाटा सुमो जंजीरों के साथ के लिए खुला है। वहीं फिलहाल धुंधी के पास हिमस्खलन होने से मार्ग बंद हो गया है। दारचा सिंकुला मार्ग सभी प्रकार के वाहनों के लिए बंद है। वंदे भारत ट्रेन से ऊना पहुंचे अनुराग ठाकुर, नीतीश कुमार के बयान पर भी किया पलटवार। जे केंद्रीय सूचना प्रसारण एवं खेल मंत्री अनुराग ठाकुर रविवार को वंदे भारत एक्सप्रेस से ऊना रेलवे स्टेशन पहुंचे। रेलवे स्टेशन पर केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर का भाजपा जिला अध्यक्ष मनोहर लाल शर्मा, पूर्व मंत्री वीरेंद्र कंवर, हिमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन के पदाधिकारियों के साथ डीसी राघव शर्मा और पुलिस अधीक्षक अरिजीत सेन ठाकुर ने भी स्वागत किया। सिर्फ 150 डीजल बसें खरीदेगी सरकार, पूर्व सरकार के 350 गाड़ियों के परचेज ऑर्डर में बदलाव। जय हिमाचल सरकार ने पूर्व भाजपा सरकार के समय टाटा कंपनी को दिया गया बसों की खरीद का ऑर्डर बदल दिया है। पूर्व परिवहन मंत्री विक्रम सिंह ने विधानसभा चुनाव आने से पहले 350 बसें टाटा से खरीदने का परचेज ऑर्डर दिया था। इसके लिए तत्कालीन सरकार ने 140 करोड़ का लोन भी एचआरटीसी के लिए उठाया था, लेकिन अब सरकार बदलने के बाद इस परचेज ऑर्डर में बदलाव हुआ है। वहीं परिवहन विभाग देख रहे उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री ने बताया कि अगले बजट से पहले इलेक्ट्रिक बसों की खरीद पर काम चल रहा है। वहीं राज्य सरकार ने फैसला लिया है कि टाटा से अब 350 नहीं बल्कि सिर्फ 150 बसें ली जाएंगी। अब धर्मशाला में भी बनेगा अक्षरधाम मंदिर, कचहरी श्यामनगर मार्ग पर जमीन चिन्हित। जे धर्मशाला में राज्य का पहला अक्षरधाम मंदिर बनाया जाएगा। धर्मशाला के कचहरी श्यामनगर मार्ग में जिलों जिला कल्याण विभाग व बीडीओ कार्यालय की पहाड़ी पर स्थित प्राचीन शिव मंदिर के पास अक्षरधाम मंदिर के लिए भूमि चिन्हित की गई है। वहीं प्रदेश के धर्मशाला में पिछले कई वर्षों से अक्षरधाम मंदिर बनाने का प्रपोजल बन रहा था, लेकिन इस बार आखिर अक्षरधाम मंदिर के लिए जमीन मिल गई है। इसको लेकर अब भाषा एवं संस्कृति विभाग की ओर से भी कार्रवाई आगे बढ़ाई जा रही है। अब देश की राजधानी दिल्ली, गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा की तर्ज पर पहाड़ी राज्य हिमाचल प्रदेश में भी अक्षरधाम मंदिर बनाया जाएगा।
हिमाचल में झुग्गियों के जाल से छूटेंगे शहर निवासियों को मिलेगा नया और बेहतर ठिकाना। जो हिमाचल में अब शहरों के आसपास झुग्गी झोपड़ियां नहीं दिखेंगी, स्लम एरिया को डिफाइन किया जाएगा और इनमें रहने वाले लोगों का पुनर्वास भी होगा। वहीं पूर्व भाजपा सरकार के समय शिमला नगर निगम चुनाव को देखते हुए तत्कालीन शहरी विकास मंत्री सुरेश भारद्वाज ने इस बारे में एक विधेयक विधानसभा में लाया था, जिसे विधानसभा ने उस वक्त कानून के रूप में पारित कर दिया था। इस कानून का नाम Himachal Pradesh slum dwellers property rights act 2022 है। इसी एक्ट के तहत अब स्लम एरिया में रहने वाले लोगों के पुनर्वास के लिए कमेटी बनाई गई है। प्रदेश में औषधीय पौधों की पैदावार बढ़ाने पर फोकस, पालमपुर पहुंचे कनाडा और जर्मनी के इन्वेस्टर। जी ऑर्गेनिक फार्मिंग में औषधीय पौधों की पैदावार को बढ़ाने के लिए कनाडा और जर्मनी से इन्वेस्टर शनिवार को पालमपुर पहुंचे। वहीं ऑर्गेनिक फार्मिंग एवं रूरल डेवलपमेंट सोसाइटी के सौजन्य से पालमपुर के डी बर्ड होटल में एक संगोष्ठी का आयोजन किया गया। इस संगोष्ठी में इलाके के किसानों ने भी भाग लिया। संगोष्ठी में भांग की खेती को कानूनी रूप से लाइसेंस देकर मंजूरी देने पर बल दिया गया। वहीं जर्मनी से आए हुए डॉक्टर रंजीत भारद्वाज ने बताया कि भांग के बीजों में नशा नहीं होती है तथा इन बीजों से आयुर्वेदिक दवाइयां बनाई जा सकती है, जो मानव के स्वास्थ्य के लिए लाभदायक सिद्ध होती है। वहीं हर्बल से संबंधित इंडस्ट्री लगने से हजारों बेरोजगारों को रोजगार भी मिलेगा। शिवरात्रि महोत्सव से लौट रहे परिवार की कार ट्रक से टकराई, महिला की मौत, चार अन्य घायल। जे फतेहपुर में जसूर तलवाड़ा मार्ग पर दर्दनाक सड़क हादसा पेश आया है। यहां कस्बा रेहन के पास रविवार को एक कार अनियंत्रित होकर सड़क किनारे खड़े ट्रक के नीचे जा घुसी। वहीं हादसे में कार में सवार प्रिया मनकोटिया निवासी हाड़ा की मौत हो गई, जबकि चार अन्य घायल हुए हैं। वहीं घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। हादसे की सूचना मिलते ही पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। भारत ने जीता दूसरा टेस्ट, ऑस्ट्रेलिया को छह विकेट से हराया, रविंद्र जडेजा का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन। जय रविंद्र जडेजा और रविचंद्र अश्विनी की घातक स्पिन जोड़ी की बदौलत भारत ने ऑस्ट्रेलिया को बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के दूसरे टेस्ट में रविवार को छह विकेट से मात देकर सीरीज में दो जीरो की अजय बढ़त बना ली। वहीं पहली पारी में एक रन की बढ़त लेने वाली ऑस्ट्रेलिया मैच के तीसरे दिन सिर्फ 113 रन पर ऑल आउट हो गई। वहीं भारत ने 115 रन का लक्ष्य चार विकेट गंवाकर हासिल कर लिया। वहीं ऑस्ट्रेलिया को इस मामूली से स्कोर पर आउट करने के लिए अश्विनी ने ट्रेविस हेड का विकेट लेकर दिन की शुरुआत की। इसके बाद जडेजा ने सात बल्लेबाजों को अपनी फिरकी में फंसाते हुए ऑस्ट्रेलियाई टीम को 113 रन पर समेट दिया। यह जडेजा यह जडेजा के टेस्ट क्रिकेट का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। इससे पहले उन्होंने इंग्लैंड के विरुद्ध 2016 में 48 रन देकर सात विकेट चटकाए थे। अब बड़े स्तर के आंदोलन की तैयारी, अडानी समूह के खिलाफ ट्रक ऑपरेटर आज तय करेंगे रणनीति। जी अडानी समूह की हठधर्मिता से निराश ट्रक ऑपरेटर अब अंबुजा फैक्ट्री दाड़लाघाट यूनियन के साथ संघर्ष की अगली रणनीति अख्तियार करेंगे। वहीं बरमाना में रविवार दोपहर के समय एक आपात बैठक बुलाई गई है, जिसमें दाड़ला यूनियन द्वारा 20 फरवरी को दाड़ला घाट में रखे गए धरना प्रदर्शन को लेकर रूपरेखा तैयार की जाएगी। वहीं बीडीटीएस की माने तो सीमेंट विवाद के हल को लेकर सरकार व प्रशासनिक स्तर पर आयोजित तमाम वार्ताएं विफल रही है।
छोटे बच्चे महंगाई से मुक्त, केंद्र सरकार ने सस्ते किए पेंसिल, शार्पनर और इरेजर। जे गुड्स एंड सर्विस टैक्स यानी जीएसटी काउंसिल की उनचासवीं बैठक शनिवार को नई दिल्ली में पूरी हुई और इस जीएसटी काउंसिल की बैठक में कई अहम मुद्दों पर चर्चा हुई। वहीं वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन की अध्यक्षता में हुई इस बैठक में अपीलेट ट्रिब्यूनल के गठन के अलावा पान मसाला और गुटखा पर लगने वाले जीएसटी के ऊपर भी विचार विमर्श हुआ। वहीं जीएसटी काउंसिल की उनचासवीं बैठक में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के साथ वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी, राज्यों के वित्त मंत्रियों और वरिष्ठ अधिकारियों ने हिस्सा लिया। वहीं वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने जीएसटी काउंसिल की बैठक के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया, जिसमें उन्होंने कहा कि राज्यों का बकाया पाँच साल का पूरा जीएसटी मुआवजा या जीएसटी क्षतिग्रस्त रकम जारी की जा रही है। बैजनाथ मंदिर में हजारों भक्तों ने नवाया शीश, शोभा यात्रा से शिवरात्रि महोत्सव का आगाज। जय विश्व प्रसिद्ध शिवधाम बैजनाथ में शनिवार को भव्य शोभा यात्रा के साथ राज्य स्तरीय शिवरात्रि महोत्सव का शुभ आरंभ हुआ। इस दौरान मंदिर में हजारों भक्तों ने बाबा की नगरी में शीश झुकाकर मनोकामनाएं पूरी करने की अरदास की। वहीं बैजनाथ में पाँच दिन तक आयोजित होने वाले राज्यस्तरीय शिवरात्रि महोत्सव के शुभारंभ कार्यक्रम में कृषि एवं पशुपालन मंत्री प्रोफेसर चंद्र कुमार ने बतौर मुख्य अतिथि शिरकत की। इस अवसर पर बैजनाथ के विधायक एवं मुख्य संसदीय सचिव किशोरी लाल भी विशेष रूप से उपस्थित रहे। वहीं आपको बता दें कि कृषि मंत्री प्रोफेसर चंद्र कुमार ने महोत्सव स्थल इंदिरा गांधी स्टेडियम में शिवरात्रि के प्रतीकात्मक झंडा चढ़ाने की रस्म अदा की। इस अवसर पर सांस्कृतिक कार्यक्रम भी प्रस्तुत किए गए। चलिए वो चलते हैं शाम की आखिरी खबर। संगरूर पटियाला मार्ग पर हादसा, बस और पिकअप की टक्कर से चार लोगों की मौत, सोलह घायल। जे पंजाब में संगरूर पटियाला मार्ग पर रविवार को एक बस और एक पिकअप वैन की टक्कर की दुर्घटना में चार लोगों की मौत हो गई और सोलह अन्य घायल हो गई। वहीं पुलिस ने बताया कि पीआरटीसी की बस कलोदी गांव में यात्रियों को उतारने व नई सवारियों लेने के लिए रुकी तो पीछे से आ रही पिकअप वैन ने बस को टक्कर मार दी। वहीं घायलों को संगरूर नागरिक अस्पताल ले जाया गया। दोस्तों, आज की शानदार खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।